प्यारे बच्चों, आज हम आपकी हिंदी की पुस्तक स्पृहा का पाठ दो चतुर बालक पढ़ेंगे। इस पाठ को पढ़ने से पहले हम कुछ शब्दों के बारे में जानेंगे, जैसे चतुराई। चतुराई का अर्थ होता है चालाकी और समझदारी। समझदारी का अर्थ होता है होशियारी। किसी नगर में एक सेठ रहता था जिसका नाम धनी राम था। वह बहुत ही चालाक था। एक बार एक बूढ़ी औरत सेठ के पास पहुँची। उसके हाथों में गहनों का डब्बा था। उसने सेठ से कहा, सेठ, मैं कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जा रही हूँ। आप जब तक ये गहने अपने पास रख लीजिए, मैं वापस आकर इन्हें ले लूँगी। सेठ ने गहनों का डब्बा रख लिया और बूढ़ी औरत वहाँ से चली गई। कुछ दिनों बाद बूढ़ी औरत वापस लौटी। वह सेठ के पास पहुँची। उन्होंने सेठ से अपने गहनों का डब्बा मांगा। सेठ ने कहा, कौन सा डब्बा? मेरे पास तुम्हारा कोई गहनों का डब्बा नहीं है। चुपचाप अपने घर चली जाओ। बूढ़ी औरत रोने लगी। उसने रोते हुए सेठ से कहा, सेठ, भगवान से डरो। कुछ दिन पहले मैं आपको अपने गहने देकर गई थी। इस कहानी में एक किसी शहर में एक सेठ रहता है। उसका नाम धनी राम था। वो बहुत ही चालाक था। एक बूढ़ी अम्मा, एक बूढ़ी औरत सेठ के पास पहुँची और उसने अपने हाथों में गहनों का डब्बा लेकर सेठ को देते हुए कहा कि मैं नगर से बाहर जा रही हूँ कुछ दिनों के लिए तो आप यह मेरे गहनों का डब्बा अपने पास रख लीजिए और जब मैं वापस लौटूँगी तब यह गहनों का डब्बा मुझे दे दीजिएगा। अब कुछ दिन बीत गए। कुछ दिनों के बाद जब बूढ़ी औरत वापस आई तो उसने सेठ सेठ के पास पहुँची। उसने अपने गहनों का डब्बा सेठ से मांगा। तो सेठ ने कहा, कौन सा डब्बा? मेरे पास तुम्हारा कोई गहनों का डब्बा नहीं है, चली जाओ यहाँ से। तो अब बूढ़ी औरत रोने लगी क्योंकि उसकी जीवन भर की पूंजी वो गहने थे। अब उसने रोते हुए रोते सेठ से कहा कि सेठ, भगवान से डरो, कुछ दिन पहले मैं तुमको अपने गहने देकर गई थी और अब तुम झूठ बोल रहे हो। आप कह रहे हो कि मेरे गहने आपके पास नहीं है। बूढ़ी औरत रोते रोते वापस चली गई। सेठ अपनी चालाकी पर बहुत खुश था। जब बूढ़ी औरत अपने घर पहुँची, वहाँ उसका बेटा लकड़ी काट रहा था। उसने अपनी माँ से पूछा, माँ क्यों रो रही हो? बूढ़ी औरत ने अपने बेटे को सेठ के बारे में बताया। बूढ़ी औरत का बेटा बहुत समझदार था। उसने उस, अपनी माँ के कान में कुछ कहा और बूढ़ी औरत ने सहमति देते हुए सिर हिला दिया। अब बूढ़ी औरत सेठ से कहती है कि आप मेरे गहने वापस दे दो। कुछ दिन पहले मैं आपको अपने गहने देकर गई थी और अब आप कह रहे हो कि मेरे पास कोई गहने नहीं है।
और वह ऐसे रोते रोते वापस अपने घर चली गई। सेठ अपनी चालाकी पे बड़ा खुश हो रहा था, क्योंकि उसने सोचा कि मैं बूढ़ी औरत को बुला के ये सारे गहने अपने पास रख लूँगा। अब वो बूढ़ी औरत अपने जब घर पहुँचती है तो वहाँ पर उसका बेटा लकड़ी काट रहा होता है तो वो अपनी माँ से पूछता है कि माँ, तुम क्यों रो रही हो? तब वो सारी बात अपनी बेटे को बता देती है कि सेठ ने किस प्रकार उसके गहने उससे चालाकी से ले लिए हैं। अब उसका बेटा है, वो बहुत समझदार होता है और वो अपनी माँ के कान में कुछ कहता है। अगले दिन वही लड़का गहनों का एक बहुत बड़ा डब्बा लेकर सेठ के पास पहुँचा। सेठ ने उसे देखा, उसे लगा कि आज फिर कोई बकरा फंसा है। लड़के ने सेठ से कहा, सेठ, मैंने आपका बहुत नाम सुना है, कृपया आप मेरे इन गहनों को कुछ दिनों के लिए अपने पास रख लीजिए, मैं कुछ दिनों के बाद आकर इन्हें ले लूँगा। सेठ ने डिब्बा खोला तो देखा उसमें ढेर सारे गहने थे। उसका लालच बढ़ गया। तभी उसे वहाँ बूढ़ी औरत आती दिखी। सेठ ने बूढ़ी औरत को देखा तो सोचा कि यदि यह बूढ़ी औरत ने अपने गहने मांगे तो यह लड़का भी अपने गहने मुझे नहीं देगा। सेठ ने कहा, बहन, तुम्हारे गहने मिल गए हैं और उन्हें ले जाओ। सेठ ने गहनों का डिब्बा बूढ़ी औरत को दे दिया। बूढ़ी औरत अपना डिब्बा लेकर चली गई। तभी लड़के ने अपने गहनों का डिब्बा उठा लिया और बोला, सेठ, अब मेरा मन बदल गया है, मैं कहीं नहीं जा रहा। इतना कहकर वह भी चला गया और सेठ हाथ मलता रह गया। अब यहाँ पर लड़का है, वो अपनी माँ के कान में कुछ कहता है और माँ है वो सहमति से सिर हिला देती है। अगले दिन आ, वो लड़का गहनों का एक बड़ा सा डब्बा लेके सेठ के पास पहुँचता है और उस उसका आता देख सेठ कह सोचता है कि आज फिर कोई बड़ा अपने बकरा है वो फंसने वाला है। अब सेठ लड़का है, सेठ से कहता है कि मैंने आपका बड़ा नाम सुना है और आ, मैं शहर से कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहा हूँ, तो क्या आप मेरे गहनों का ये डब्बा अपने पास कुछ दिनों के लिए रख सकते हैं? तो सेठ बड़ा खुश हो जाता है और उसका लालच और बढ़ जाता है। वो सोचता है कि मैं जिस तरह मैंने बूढ़ी अम्मा को चालाकी से फंसा के उसके गहने हड़प लिए थे, ऐसे मैं इन इसके भी गहने अपने पास रख लूँगा। लेकिन तभी क्या होता है कि वो बूढ़ी अम्मा आती उसे दिखाई देती है। अब वो बूढ़ी औरत जब आ, उसके पास आती है तो वो सोचता है कि ऐसा ना हो कि ये बूढ़ी अम्मा के गहने मैं नहीं दूँ तो ये लड़ ये लड़का भी अपने गहने लेकर चले जाए। तो वो उस उस बूढ़ी अम्मा को कहता है कि बहन तुम्हारे गहने मिल गए हैं, अब तुम उन्हें लेकर चली जाओ। तो सेठ वो बूढ़ी अम्मा के गहने उसे वापस लौटा देता है और वो बूढ़ी औरत है वो सारे अपने सारे गहने लेकर अपने घर चली जाती है। और तभी लड़का लड़, वो लड़का है वो भी गहनों का डब्बा वहाँ से उठा लेता है और सेठ को बोलता है कि अब मेरा मन बदल गया है और अब मैं शहर छोड़ के बाहर नहीं जा रहा हूँ और वो भी वहाँ से चले जाता है और इस तरह सेठ है वो हाथ मलता ही रह जाता है। इस पार्ट में हमने क्या सीखा? इस पार्ट में हमने ये सीखा कि लालच और ज़रूरत से ज़्यादा चालाकी ठीक नहीं होती है, इसलिए हमें जितना मिल रहा हो हमें उसमें ही संतुष्ट होना चाहिए। इसके अलावा इस पार्ट में हमने कुछ नए शब्द भी पढ़े हैं जिन्हें हम शब्दार्थ कहते हैं। नगर, जैसे कि नगर, नगर का अर्थ होता है बड़ा शहर। गहने का अर्थ होता है सोने चांदी के आभूषण। डिब्बे का अर्थ होता है छोटा संदूक। समझदार का अर्थ होता है होशियार। सहमति का अर्थ होता है समान विचार। और लालच का अर्थ होता है लालसा और लोभ। इन शब्द, इन शब्दार्थ को हम याद करेंगे, यह भी जानें। यहाँ पर हमने इसके अलावा और कुछ भी समझा है, जैसे कि बकरा फांसना। बकरा फांसने का अर्थ होता है बेगुनाह को फंसाना। मन बदलने का अर्थ होता है अपना निर्णय बदलना। हाथ मलना, इसका अर्थ होता है पछताना। तो इन शब्दों के अलावा हमने इन कुछ नए शब्दों को भी इस पाठ के अंदर जाना है। अब हम आते हैं अभ्यास पर।